फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन है सरफेस एरिया वॉल्यूम से क्वेश्चन है। The paint in a container is sufficient to paint an area equal to 9.375 metre square. हमारे पास एक कंटेनर है जिसमें पेंट है जो 9.375 मीटर स्क्वायर एरिया को पेंट कर सकता है। How many bricks of dimensions 22.5 centimetre, 10 centimetre, 7.5 centimetre can be painted out for this container, container. तो अब हमारे पास जो ब्रिक है उसके डायमेंशन है, तो कितनी ब्रिक्स हम पेंट कर सकते हैं वो हमने फाइंड करना है इसको। तो ये जो एरिया है ये हमारे पास एरिया है जो हम, जो हम यूज करेंगे ब्रिक्स को पेंट करने के लिए। तो सिंपल है कि जो हमारे पास एरिया है इस एरिया को हम area of total surface area of brick से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो पहले मैं इसका टोटल सरफेस एरिया फाइंड कर लेता हूँ। टोटल सरफेस एरिया जो फॉर्मूला बनता है इसके क्यूबाइड का two into L B plus B H plus H L. तो अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा ये 22.5 into ten plus ten into seven point five plus twenty two point five into seven point five. Two into, अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो डेसिमल हट जाएगा तो हो जाएगा two hundred twenty five, seven point five into ten हो गया सेवेंटी फाइव, और twenty two point five into seven point five ये हमारे पास आएगा one sixty eight point seven five. जब इन तीनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है four hundred sixty eight point seven five. और जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये बनेगा three nine hundred nine hundred thirty seven point five centimetre square. तो अगर आप देखें ये हमारे पास है nine hundred thirty seven point five और ये nine point three seven five, same values हैं, सिर्फ डेसिमल और यूनिट का फर्क है। तो जो एरिया है टोटल पेंट जो हमारे पास है, जो टोटल पेंट है वो है nine point three seven five metre square. अब ये यूनिट सेंटीमीटर के, ये मीटर हमें बदलना पड़ेगा तो मीटर को बदल देते हैं। वन मीटर स्क्वायर जो वो one ten thousand centimetre square के बराबर होता है। तो ये हो गया nine point three seven five into ten thousand centimetre square. अगर आप डेसिमल रिमूव कर देते हैं तो nine thousand three hundred seventy five over thousand हो जाएगा और यहाँ पे टेन थाउजेंड, एक दो तीन, तीन जीरो कट गई तो nine three seven five zero centimetre square आ गया। ये टोटल जो हमारे पास पेंट है, जो जिसे हम एरिया पेंट कर सकते हैं, ये एक ब्रिक का एरिया है। तो नंबर ऑफ ब्रिक्स जो आएंगे, number of bricks वो हमारे पास आएगी total area nine ninety three thousand seven hundred fifty divided by nine hundred thirty seven point five. अभी डेसिमल को हम यहाँ से हटाते हैं तो nine three seven five zero over ये और टेन ऊपर आ जाएगा। ये काट दिया टेन से तो टेन इंटू टेन हंड्रेड, तो हंड्रेड ब्रिक्स जो है वो पेंट हो जाएगी इस एरिया से। ये इसका आंसर है। Thank you.